नमस्कार किसान साथियों, गेहूँ की अगेती किस्मों का बुआई का समय लगभग हो चुका है और कृषक मित्र कई क्षेत्रों में गेहूँ की बुआई जो हमारी अभी बारिश हुई थी, इसके बाद डायरेक्टली गेहूँ की बुआई कर रहे हैं। तो उन कृषक साथियों को अभी गेहूँ की बुआई में एक विशेष ध्यान रखना है कि जब हम गेहूँ की बुआई करते हैं तो हमारी जो सोयाबीन की अभी कटाई हुई थी और उसके अवशेष जो हमारे खेतों में पड़े हैं, यह बारिश के बाद सड़ने लगे हैं और जब हम गेहूँ की बुआई करते हैं तो गेहूँ की जड़ बनेगी। उसमें विशेष रूप से आपने पिछले वर्ष देखा होगा कि आपको माहू कीट का प्रकोप काफ़ी मात्रा में देखने को मिला था, जो कि हमारी गेहूँ की फसल में फुटाव का समय होता है। 21 दिन के बाद लगभग जड़ों का विकास होता है और काफ़ी कल्ले बनते हैं। उस स्थिति में जड़ों में माहू कीट का प्रकोप पिछले वर्ष काफ़ी मात्रा में हुआ और उस समय गेहूँ का फुटाव नहीं हुआ और किसानों ने काफ़ी प्रयत्न के बाद भी अच्छा उत्पादन किसान नहीं ले पाए। तो उस स्थिति में कृषक मित्र गेहूँ का जो बीज है उसका ट्रीटमेंट अवश्य करें। सीड ट्रीटमेंट हमें अवश्य करना है, जिसमें हमें एक कीटनाशक को लेना है और एक फंगीसाइड को लेना है, ताकि जो हमारे सोयाबीन के अवशेष पड़े हैं उनसे गेहूँ में फंगस ना लगे। और आपने देखा होगा कि कहीं पर हमें कुंचे सूखने की समस्या देखने को मिली थी, उस समस्या से, फंगस से हमें बचा, फसल को बचाया जा सके और वहीं पर हमें एक कीटनाशक का उपयोग करना है जिससे माहू कीट का प्रकोप हमारी फसल पर देखने को नहीं मिले। मैंने पंद्रह दिन पहले प्याज की कांदी की रोपाई की थी, जो आज इस अवस्था में है और आगे हम कोशिश कर रहे हैं कि लगभग सभी किसान मित्र गेहूँ की जो बिजाई है वो सिंचाई खेत की करके उसके बाद ही करें। अगर आप ऊपर से जो बारिश हुई है इसकी सिंचाई से अगर बुआई करते हैं तो आपको विशेष रूप से फसल को सीड ट्रीटमेंट करके ही लगाना है ताकि आपको अच्छा उत्पादन देखने को मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय जवान जय किसान।